Hello दोस्तों, नमस्कार, गुड इवनिंग। कैसे हो आप सभी लोग? हाँ जी दोस्तों, मैं राहुल शर्मा आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने पसंदीदा चैनल rojgar with ankit में। तो जल्दी से आ जाइए सभी लोग। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग। हाँ, संदीप सर आज नहीं आ पाए हैं, संदीप सर को कोई अर्जेंट कार्य था जिस वजह से वो नहीं आ पाए हैं। चलो आज की क्लास मैं अटेंड कर रहा हूं। उत्तम पांडे नमस्ते भाई, आरती कुमारी, Ankit वर्मा, धर्मेंद्र वर्मा, आकाश स्टडी, मोहम्मद इसराफील, चलो लवकुश कुमार, Ankit वर्मा, नईम अली, देवेंद्र चौधरी, आ जाओ भाई, सभी लोगों का स्वागत है। बिल्कुल फटाफट से सभी लोग आ जाइए। गुड इवनिंग भाई, गुड इवनिंग, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत। स्टार्ट करते हैं अपना चैप्टर। आज है आपका चैप्टर Number Series. इसका अर्थ है Number Series, संख्या श्रृंखला, संख्या श्रेणी, यानी कि जो नंबर संख्याओं की जो श्रेणी होगी उसके क्वेश्चन आज आपको देखने को मिलेंगे। चलो ठीक है दोस्तों, जल्दी से सभी लोग क्लास को शेयर करेंगे एक बार फटाफट से। गुड इवनिंग भाई, राम राम सभी को, राम राम। वो वाले सर कहाँ गए? वो वाले सर कहीं नहीं गए हैं, वो आज थोड़ा सा किसी अर्जेंट कार्य की वजह से नहीं आ पाए हैं। तो जैसे बीच में एक क्लास मैंने ली थी, ऐसे ही आज की क्लास भी मैं आपके साथ बिल्कुल तैयार हूँ, रेडी हूँ। तो जल्दी से सभी लोग आ जाइए क्लास में, और कल से वो ही आपकी क्लास लेंगे रेगुलर, कोई दिक्कत नहीं है। तो बीच बीच में कभी मौका मिलेगा तो हम भी हाजिर होते रहेंगे आपके सामने। तो फटाफट से सभी लोग आ जाइए, स्टार्ट करते हैं Number Series. चलो Number Series स्टार्ट करते हैं। Number Series में सबसे पहले जो मैं टॉपिक कराने जा रहा हूं वो एग्जाम में सबसे ज्यादा पूछा जाता है और सबसे आसान लॉजिक भी वही होता है, लेकिन उस आसान को थोड़ा सा एग्जामिनर जो है कंडीशनों को चेंज करके थोड़ा सा टफ करने की कोशिश करता है, लेकिन वो टफ क्वेश्चन नहीं होते हैं, एग्जाम में ज्यादातर पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला जो टॉपिक हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं वो होगा संख्या श्रृंखला पर वर्ग पर आधारित प्रश्न। वर्ग पर आधारित, वर्ग पर आधारित क्वेश्चन हम लोग करने जा रहे हैं। वर्ग पर आधारित, मान लो आसान सी भाषा में मैं आपसे कहने लगूं, जैसे आपको मोस्टली सभी स्टूडेंटों को याद होने चाहिए कि एक से लेकर कम से कम एक से लेकर आपको तीस तक के वर्ग अवश्य याद होने चाहिए। एक से लेकर तीस तक के वर्ग अवश्य याद होने चाहिए। तीस तक के वर्ग याद करोगे सीरीज वाले क्वेश्चनों में बहुत ज्यादा फायदा मिलने वाला है आपको। अगर ये वर्ग याद नहीं होंगे तो फिर आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा क्वेश्चनों को सॉल्व करते टाइम पर। अगर मैं बात करूं, आप सबसे बेसिक वाले क्वेश्चन से स्टार्ट करता हूं। पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने लिख दूं, मैं आपसे कहूं सोलह, पच्चीस, छत्तीस, उनचास, आगे क्या। आसान से क्वेश्चन से हमने शुरुआत करी। अब वो भी बताऊंगा कि एग्जामिनर क्वेश्चन को टफ करने की कोशिश कहां पर करेगा, उस चीज पर भी खास ध्यान रखना होगा हमें। अभी एक आसान सा क्वेश्चन से मैं स्टार्ट करता हूं, वर्ग पर आधारित है, आपको आपको मैंने लिख कर भी दे दिया है ऊपर टाइप कौन सी है, वर्ग पर आधारित। तो लॉजिक वर्ग वाला ही लगाना है, लेकिन एग्जाम में ऐसा नहीं है, क्वेश्चन किसी भी प्रकार से आ, आ सकता है, तो वहां पर हमें सभी टाइपों का गहन अध्ययन करना होगा। देखो अभी भी दो आंसर आ रहे हैं, चौसठ और इक्यासी की तरफ जा रहे हैं लोग बाग, चौसठ और इक्यासी की तरफ जा रहे हैं। मैं अगर सोलह की बात करूं तो सोलह होता है चार की पावर दो, और अगर मैं पच्चीस की बात करूं तो ये होता है आपका पांच की पावर दो, छत्तीस की बात करूं छह की पावर दो, उनचास की बात करूं सात की पावर दो। तो भैया यहां कौन सी संख्या का वर्ग आना चाहिए था? आसान हो गया, चार पांच छह सात, तो यहां आना चाहिए था आठ की पावर दो, और आठ की पावर दो चौसठ, इक्यासी जो दे रहे थे वो गलत दे रहे थे। संदीप सर के बारे में बता चुका हूं मेरे भाई, संदीप सर किसी अर्जेंट कार्य की वजह से नहीं आ पाए आज, कल से रेगुलर आपके साथ रहेंगे वो। आपका टाइम खराब ना जाए, आपका समय जो है आपने रीजनिंग के लिए फिक्स किया हुआ है ये छह बजे का टाइम, तो वेस्ट ना जाए, उसी कारण से आपके सामने क्लास लेकर आया हूं मैं। ठीक है आदिल खान, चलो आठ का वर्ग। अब एग्जामिनर क्या करता है मेरे भाई, यहीं पर क्वेश्चन में कंडीशन फिट करेगा। देखो कैसे आप लोगों को परेशान करेगा एग्जामिनर, वो भी आपको बता देता हूं। देखो एक छोटा सा क्वेश्चन, एक छोटा सा क्वेश्चन मैंने आपके सामने लिखा, यहां आगे संख्या क्या आने वाली है, बहुत सारे ऑप्शन आपको दे सकता है वो, बहुत सारे ऑप्शन। मान लो मैंने छत्तीस लिख दिया, उनचास लिख दिया और और आपका चौसठ लिख दिया, चौसठ के बाद मैंने लिख दिया यहां पर इक्यासी। ये चार ऑप्शन मैंने आपके लिए लिख दिए, ठीक है। तो थोड़ी सी कंडीशन चेंज करेगा। अब इन्हीं संख्याओं को अगर मैं बड़े रूप में दे दूं तब आपको परेशानी हो सकती है, तो तभी मैं कह रहा हूं एक से लेकर कम से कम तीस तक के वर्ग याद होने चाहिए। अगर तीस तक के आप लोग वर्ग कर लोगे याद तो आपको क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। देखो अभी आगे यहां तो बिल्कुल साफ साफ हमें दिखाई दे रहा है कि ये सारे पूर्ण वर्ग हैं, लेकिन एग्जामिनर क्या करता है, इन्हीं इन्हीं क्वेश्चनों में क्या करता है भाई, यहां चार का वर्ग दिया हुआ है, उसे सोलह ना लिख के वो लिख देगा सोलह और चार बीस अपनी तरफ से, इसको बीस लिख देगा, और इसको भैया पच्चीस और चार उनतीस लिख देगा, इसको छत्तीस और चार चालीस लिख देगा। पूछेगा आपसे कि आगे क्या आएगा, तो क्वेश्चन में टाइप बनती चले जाएंगी, किसी में जोड़ेगा किसी में घटाएगा। तो हमको अगर वर्ग याद होंगे, अगर वर्ग याद होंगे तो फिर हम देख सकते हैं कि वो किस वर्ग के पास वाली संख्या है। ठीक है, अब यहां देखो, अगर मैं चार की बात करूं तो चार होता है आपका दो का वर्ग, नौ की बात करूं नौ होता है आपका तीन का वर्ग, पांच की बात करूं तो सॉरी पच्चीस की बात करूं ये हो गया आपका पांच का वर्ग। तो दो का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग, अब कितने का वर्ग यहां पर आने वाला है वो आपको देखना होगा। चलो फटाफट से बताएंगे सभी लोग। सर हार्ड क्वेश्चन करा, अरे भाई पहली क्लास है, दो क्वेश्चन हुए, पहली क्लास में हार्ड करा दूं, शुरुआत में हार्ड लिख दूं एक। अरे बेस तो समझाने दो, सभी बालक आपकी तरह नहीं होते, हमको सबको एक साथ लेकर चलना होता है। अगर सभी आपकी तरह हो तो फिर पढ़ाने की आवश्यकता क्या पड़ेगी, फिर ये बताओ, फिर तो सारे ही होशियार हो जाएंगे, सारे ही लग जाएंगे जॉब पर, सिलेक्शन सभी का हो जाएगा। दो का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग। अगर मैं कहूं यहां कौन सी संख्या आने वाली है तो आप देखोगे दो सबसे छोटा प्राइम नंबर है और प्राइम नंबर वाली प्रायोरिटी हमेशा सबसे पहले लगती है, ध्यान रखना। दूसरा प्राइम नंबर कितना है, तीन। तीन के बाद वाला जो प्राइम नंबर है वो कितना है मेरे भाई, पांच। और पांच के बाद जो प्राइम नंबर होता है वो होता है सात। तो सात का वर्ग करोगे आंसर तैयार होगा या नहीं? अभी भी आंसर देख लो, अभी भी आंसर उनचास छत्तीस, दो ऑप्शन आ रहे थे, एक उनचास की तरफ जा रहे थे लोग, एक छत्तीस की तरफ, दोनों आंसर आ रहे थे। आपने क्या सोचा, दो और एक तीन, तीन और दो पांच, और भैया पांच और तीन आठ, चौसठ भी हो सकता था वैसे तो आंसर, या ऐसे भी सोच सकते थे दो और एक तीन, तीन दो पांच, पांच और एक छह करूंगा जी मैं तो छह का वर्ग छत्तीस भी हो सकता था। तो ऐसी बहुत सारी कंडीशन हो सकती थी आपके सामने। तो वही चीज मैं आपको बता रहा हूं, सात का वर्ग कितना है, यहां उनचास जो होगा वो आपका राइट आंसर होगा फोर्टी नाइन। आंसर क्या होगा, फोर्टी नाइन, बिल्कुल राइट होगा, बिल्कुल राइट। चलो दिवाकर पाल मेरा सही है उनचास, बिल्कुल सही है। मैराथन होगी सर, बिल्कुल होगी मैराथन भी। चलो ठीक है दोस्तों, आगे की तरफ बढ़ते हैं, आगे की तरफ बढ़ते हैं। आगे क्या क्या कंडीशन आपको देखने को मिलेंगी वो सारी चीजें सीखते चलो साथ की साथ। अगर मैं आपके लिए क्वेश्चन लिखता हूं, देखो एक क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए लिखता हूं, चार एक सौ छियानवे सोलह, चार एक सौ छियानवे सोलह एक सौ उनहत्तर आगे क्या, इस प्रकार से क्वेश्चन मिलने की संभावना आपको हो सकती है। चार एक सौ छियानवे सोलह एक सौ उनहत्तर आगे क्या, और आगे अगर कुछ संख्या दे सकता है तो एक सौ चवालीस भी आगे लिख सकता है। अब आपसे पूछा जाएगा यहां पर कौन सी संख्या आने वाली है, तो ये भी वर्ग वाला ही लॉजिक है, बस अब की बार दो प्रकार के वर्ग आपके सामने रख दिए गए हैं।
संध्या नागर बता चुका हूं, बता चुका हूं संदीप सर, ठीक है, मैराथन भी तो है संदीप सर की। चलो, तो जिसके कारण भैया आज आपकी क्लास, ये क्या कह रहा है <laughs> देखिए भाई जरा, सर आपसे सीखा है रीजनिंग जिसान बैग। अच्छा चलो, चार एक सौ छियानवे सोलह एक सौ उनहत्तर क्या एक सौ चवालीस, भाई बता सकते हो क्या आप इसका राइट आंसर क्या होगा? आप जानते हो ये भैया चार होता है दो का वर्ग, और एक सौ छियानवे कितने का होता है याद होने चाहिए, ये चौदह का वर्ग होता है। सोलह की बात करूं तो ये चार का वर्ग होता है, एक सौ उनहत्तर की बात करूं तो ये तेरह का वर्ग होता है। एक एक के अंतर पर सीरीज जाएगी, एक के अंतर पर सीरीज जाएगी। आगे यहां बताओ, यहां बताओ, अब अगर मैं इसकी बात करूं तो ये बारह का वर्ग होता है। आप लोग देखोगे अगर मैं एक छोड़कर एक पर जाऊं, चौदह से तेरह आया, एक कम कर दिया, तेरह से बारह आ रहा है, फिर एक कम कर दिया, यहां माइनस वन, यहां माइनस वन। यहां देखना दो से चार पर जा रहा है भैया मेरे, दो से चार पर जा रहा है, क्या प्लस दो हो रहे हैं, प्लस दो, और चार से फिर प्लस दो करूंगा, क्या बात बन सकती है? हालांकि ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है क्वेश्चन भी, हालांकि ऑप्शन के ऊपर डिपेंड करता है। ऑप्शन भी लिख दूं इक्यासी उनचास छत्तीस, इस प्रकार से ऑप्शन मिलेंगे, इक्यासी उनचास छत्तीस और आपका चौसठ, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन मिलने की संभावना है। चलो भैया, यहां दो का वर्ग है, यहां चार का वर्ग है, इधर से ही मालूम पड़ेगा हमें कि उसने क्या किया, चौदह माइनस एक तेरह, तेरह माइनस एक बारह, तो माइनस वन समान अंतर पर जा रहा है, समान अंतर पर, तो यहां भी समान ही अंतर रखना है हमें, कभी यहां पर चेंज कर दो, दो के बाद चार, चार के बाद दो का डिफरेंस करूंगा, छह का वर्ग हो जाएगा, तो छह का वर्ग जो होने वाला है तो वो आंसर कितना देकर जाएगा, छत्तीस। आंसर कितना देकर जाएगा, छत्तीस देकर जाएगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ये आंसर राइट होगा। चलो क्लियर है, चलो आगे चलते हैं। आगे देखो फटाफट से, आगे क्या क्या लॉजिक आपको मिल सकते हैं, देखते चले जाओ फटाफट से, बहुत मजा आने वाला है आगे क्वेश्चनों पर, आगे क्वेश्चनों पर बहुत मजा आने वाला है। चार नौ पच्चीस उनचास, आगे क्या, एक नॉर्मल क्वेश्चन, बिल्कुल अभी बता चुका हूं, नॉर्मल क्वेश्चन है, अभी बता चुका हूं। चार नौ पच्चीस उनचास, आगे क्या, आगे कौन सी संख्या आने वाली है सीरीज में, लॉजिक लगाओ, केवल अभी फिलहाल में बात चल रही है। चलो ठीक है ना। अभी जो बात चल रही है केवल वर्ग वाली बात चल रही है, लॉजिक जो लगाने हैं वो आपको केवल वर्ग वाले लगाने हैं, स्क्वायर वाले लॉजिक सारे लगाने हैं। तो स्क्वायर की कंडीशन देखो किस प्रकार से कंडीशन दी गई है क्वेश्चन में। बहुत सही, बहुत सही, गजब का आंसर आया बिल्कुल। लेकिन अभी भी जो इक्यासी दे रहे हो ना वो पिटने का काम कर रहे हो। इक्यासी देने वाले पिटने का काम कर रहे हैं। दो का वर्ग, तीन का वर्ग, पांच का वर्ग, सात का वर्ग। मैंने क्या बताया था, कभी भी क्वेश्चन आपके सामने आए, सीरीज का आए, एनालॉजी का आए, क्लासिफिकेशन का आए, हमेशा सबसे पहली प्रायोरिटी जो दी जाएगी वो दी जाएगी, प्राथमिकता जो दी जाएगी क्वेश्चन को सॉल्व करते टाइम पर वो दी जाएगी प्राइम नंबर की, यानी कि अभाज्य संख्या। और अभाज्य संख्या ये सारी की सारी अभाज्य संख्या है। दो के बाद तीन आता है, तीन के बाद पांच आता है, पांच के बाद सात आता है, सात के बाद नौ मत लिखना। कभी आप सोचो जी दो और एक तीन और दो पांच और दो सात और दो नौ, यहाँ दो, फिर यहां भी तो अंतर गड़बड़ा गया, यहां तो एक का ही अंतर है, ठीक है ना। तो अभाज्य संख्या सात के बाद जो अभाज्य आती है वो ग्यारह आती है, और ग्यारह का अगर हम वर्ग करते हैं तो ग्यारह का वर्ग करोगे आंसर कितना होगा, एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस राइट आंसर होगा, बिल्कुल बिल्कुल सही जवाब। चलो सुशील कुमार सॉरी सर एक सौ इक्कीस, चलो गलत कर बैठे थे पहले, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसी ही गलतियों से चीजों को सीखने का मौका आपको मिलेगा। ये गलतियां आप यहां करोगे कोई परेशानी वाली बात नहीं है, लेकिन एग्जाम तक इन सब चीजों को अगर सुधार लोगे तो बिल्कुल मजा आ जाएगा, बिल्कुल मजा आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलो आगे की तरफ फटाफट से। अब मैं दो तीन क्वेश्चन आप लोगों के लिए एक साथ लिख रहा हूं आपके लिए, और लॉजिक लगाकर देखना सभी लोग कैसे लॉजिक आप लोग लगा पाओगे, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। दो तीन क्वेश्चन लिख रहा हूं। इक्यावन, छियासठ, तिरासी, एक सौ दो, एक सौ तेईस, एक सौ दो, एक सौ तेईस और आगे आपका एक सौ छियालीस और क्वेश्चन मार्क, एक सौ छियालीस और क्वेश्चन मार्क। पहला क्वेश्चन हो गया ये। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने नोट कर रहा हूं, तीन क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपके लिए, तीन क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग सही जवाब देते हैं। एक सौ सत्तर, एक सौ अट्ठानवे, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ साठ, दो सौ चौरानवे क्वेश्चन मार्क। ऑप्शन भी दूंगा अभी, पहले क्वेश्चन नोट करिए सभी लोग। तीसरा क्वेश्चन है छप्पन बहत्तर नब्बे एक सौ दस, छप्पन बहत्तर नब्बे एक सौ दस, आगे क्या क्वेश्चन मार्क। ठीक है, चलो फटाफट से क्वेश्चनों को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे सभी लोग और आंसर देंगे सभी लोग, बेहतरीन अंदाज में आंसर आना चाहिए सभी लोगों का, सभी लोग आंसर देंगे फटाफट से।
ये चार ऑप्शन पहले वाले क्वेश्चन के लिए हो चुके हैं, दूसरे वाले के लिए ये लो। लास्ट लास्ट तो आप आसानी से कर ही सकते हो, उसके लिए ऑप्शन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी मेरे नज़रिए से। तो सभी लोग फटाफट से इसका राइट आंसर देंगे। चलो बहुत सही, बहुत सही, गजब गजब, बिल्कुल बिल्कुल राइट। इक्यावन, छियासठ, तिरासी, एक सौ दो, एक सौ तेईस, एक सौ छियालीस, तुरंत आंसर आएगा। बस माइंड में सेट रखोगे, क्योंकि वर्ग वाला लॉजिक चल रहा है तो वर्ग वाला ही लॉजिक लगाना है, बाकी और कुछ देखना ही नहीं है अभी फिलहाल में। तो जब पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो पूरा चैप्टर कंप्लीट होने के बाद मिक्स क्वेश्चन जब आपके सामने रखे जाएंगे तो ये सारे लॉजिक आपके दिमाग में घूमने लगेंगे। जब आप इन सारे लॉजिकों को पढ़ लोगे, वर्ग वाला पढ़ोगे, वर्ग के बाद घन वाला पढ़ोगे, फिर घात चार वाला, घात पांच वाला भी क्वेश्चन मिल सकता है, और ऐसे ही धीरे धीरे इन सभी लॉजिकों को जब पढ़ोगे तो सारे लॉजिक जब क्वेश्चन कर लोगे, क्वेश्चन करने के बाद जब टोटल मिक्स क्वेश्चन आपके सामने होंगे तब सारे लॉजिक एक साथ घूमते हैं माइंड में। प्रैक्टिस के अनुसार ही ये चीज पॉसिबल होगी। इक्यावन, इक्यावन की बात मैं देखूं तो आप लोग बताओगे यहां फटाफट से इक्यावन कैसे आया। इक्यावन की बात अगर मैं करूं तो आप कहोगे जी सात की पावर दो और प्लस का दो लिखा हुआ है इसने, सात सत्ते उनचास, उनचास और दो इक्यावन। आगे वाले पर अगर मैं देखता हूं यहां लिखा हुआ है छियासठ, छियासठ पर जाओगे आठ की पावर दो प्लस का दो, भैया सात, सात की पावर दो प्लस दो उनचास और दो इक्यावन, अट्ठू अट्ठू चौसठ प्लस के दो छियासठ। यहां जाओगे तिरासी पर नौ की पावर दो प्लस का दो, एक सौ दो पर जाओगे दस की पावर दो प्लस का दो, यानी कि जितने भी वर्ग क्रमागत दिए हैं सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह की पावर दो प्लस दो, आगे बारह की पावर दो प्लस दो। अब जो नंबर आएगा मेरे भाई वो तेरह की पावर दो और प्लस दो। तेरह की पावर दो याद होना चाहिए, एक सौ उनहत्तर होता है, एक सौ उनहत्तर में दो जोड़ोगे एक सौ इकहत्तर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सौ इकहत्तर। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को बताओ फटाफट से। चलो धीरे धीरे बढ़ाता हुआ चलूंगा टाइपों को, धीरे धीरे। ऐसा नहीं है कि पहला ही क्वेश्चन ऐसा रख दूं जिससे कि चीजें समझ में भी ना आए, उससे कोई फायदा नहीं होने वाला। एक सौ सत्तर पर आओगे, ये तेरह की पावर दो, एक सौ उनहत्तर प्लस वन लिखा हुआ है एक सौ सत्तर। यहां देखोगे आप चौदह की पावर दो और प्लस अब की बार दो लिख दिया। देखो यहां तो एक जोड़ा, ऊपर वाले में सभी में दो दो का अंतर था, अब की बार इस अंतर को बढ़ाता हुआ चला जाएगा। एग्जामिनर क्या है, अंतर को बढ़ाता हुआ चला जाएगा। चौदह की पावर दो प्लस दो। अगले वाले पर चलता हूं, पंद्रह की पावर दो और मेरे भाई प्लस का तीन, पंद्रह की पावर दो और प्लस का तीन। चलो फटाफट से आओ, फटाफट से नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अगर हम चलते हैं, 260, 260 कैसे आ रहा है? 16, 16 की पावर दो करूंगा, दो सौ छप्पन होता है, 16 की पावर दो, उसमें कितने जोड़ दिए? चार जोड़ दिए। दो सौ चौरानवे देखोगे, दो सौ चौरानवे सत्रह की पावर दो प्लस के पांच, प्लस के पांच, सत्रह की पावर दो, दो सौ नवासी, दो सौ नवासी में पांच जुड़े हुए हैं। यहां से लॉजिक लगाओ, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। अब आएगा अट्ठारह की पावर दो और प्लस कितना करूं, प्लस कितना करूं? हाँ देखो, क्वेश्चन को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं। आप अंतर से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, डिफरेंस से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, वर्ग के अंतर पर क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, बहुत सारी कंडीशन है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन फिलहाल मैं जो चीज मैं आपको बता रहा हूं वो बता रहा हूं वर्ग पर आधारित क्वेश्चन। तो आप अंतर से सॉल्व कर रहे हो तो अंतर से कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर तो आना चाहिए। अंतर वाला लॉजिक तो सबसे बेस्ट होता है, अगर वो ना लगे तो समझो फिर कुछ और लग रहा है, वरना लगभग लगभग नब्बे परसेंट क्वेश्चन जो है वो अंतर पर सॉल्व हो जाते हैं मेरे भाई, नब्बे परसेंट, ठीक है ना। चलो देखना, अट्ठारह की पावर दो और नंबर कितने का आएगा, पांच के बाद छह जुड़ेगा। अट्ठारह की पावर दो तीन सौ चौबीस होता है, तीन सौ चौबीस में छह जोड़ दोगे तीन सौ तीस, इसका राइट आंसर होगा तीन सौ तीस। तीन सौ तीस बिल्कुल बेस्ट है, बिल्कुल सही, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। चलो क्लियर है, डिफरेंस से हो गया ताशु, बिल्कुल सही बात है, डिफरेंस से कर सकते हो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। डिफरेंस देखोगे एक सौ सत्तर और एक सौ अट्ठानवे पे जाओगे, यहां बचा आपका कितना, अट्ठाईस का डिफरेंस, प्लस के अट्ठाईस। आगे जाओगे यहां आठ में से आठ गया जीरो और यहां बारह में से नौ गया तीस, यहां तीस का डिफरेंस हो गया। फिर आगे जाओगे दस में से आठ गया दो और पांच में से दो गए तीन, बत्तीस का डिफरेंस हो गया। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे देखोगे, आगे आप फटाफट से देखोगे यहां चार और यहां यानी कि चौंतीस का डिफरेंस है। अब जो नंबर आएगा वो कितने का आएगा, अट्ठाईस, दो तीस, दो बत्तीस, दो चौंतीस और दो छत्तीस। छत्तीस का डिफरेंस करोगे आंसर तैयार है, कोई दिक्कत नहीं है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। डिफरेंस से भी क्वेश्चन हो जाते हैं नाइंटी परसेंट, मैंने बताया ना नब्बे परसेंट क्वेश्चन जो है वो डिफरेंस से सॉल्व होंगे, डिफरेंस से हो जाते हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। जोड़ोगे दो सौ चौरानवे में छत्तीस जोड़ दो, बिल्कुल तीन सौ तीस आपका राइट आंसर आएगा। आंसर में कोई चेंजिंग नहीं आने वाली, क्वेश्चन को करने के तरीके बहुत सारे हो सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन की तरफ देखना जरा, तीसरे क्वेश्चन की तरफ देखो, ये क्या लॉजिक लग रहा है भाई मेरे, अंतर से तो ये भी हो जाएगा करना चाहो तो।
चलो, लेकिन लॉजिक वर्ग वाला, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं, पहले फोकस करना, यहां माइंड में सेट रखो कि वर्ग और घन वाला लॉजिक तो नहीं लग रहा क्वेश्चन में, ठीक है। उसमें भी प्रायोरिटी रखना हमेशा किस चीज की, प्राइम नंबर की प्रायोरिटी रखना हमेशा पहले। चलो छप्पन छप्पन बहत्तर, अंतर से भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो और विदाउट अंतर भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। बहुत ज्यादा टाइप रिपीट होती है ये वाली, क्यों रिपीट होती है वो भी बताना चाह रहा हूं आपको, देखेंगे सभी लोग। अगर अगर मैं छप्पन की बात करूं तो ये जो है ना, या तो आप इसमें लगा सकते हो भैया मेरे आठ की पावर दो और माइनस के कितने, अट्ठू अट्ठू चौसठ, चौसठ माइनस के आठ, ऐसे कर सकता हूं, या या मैं ऐसे भी कर सकता हूं सात की पावर दो और प्लस के सात। क्या दोनों तरीके से जा सकता हूं मैं? दोनों तरीके से जा सकता हूं। दूसरे वाले को देखना, अगर माइनस की बात आती है नौ की पावर दो माइनस के नौ, और यहां अगर प्लस की बात पर लिखूं तो आठ की पावर दो प्लस के आठ, क्या बात बनेगी? जी बिल्कुल, अट्ठू अट्ठू चौसठ माइनस के आठ छप्पन, सात सत्ते उनचास प्लस के सात छप्पन। और भी लॉजिक लग सकता है, बिल्कुल लग सकता है। आप कह सकते हो जी सात गुणा आठ लिखा हुआ है, सात अट्ठे छप्पन, तो लॉजिक बहुत सारे हो जाएंगे, उससे कोई अंतर नहीं आएगा क्वेश्चन के आंसर पर, आंसर चेंज नहीं होने वाला। देखो तीन लॉजिक तो यही हो गए आपके सामने क्वेश्चन को सॉल्व करने के, तो वो सारी चीजें आपके माइंड में घूमेंगी जब प्रैक्टिस आप क्वेश्चनों पर करोगे, सारी टाइपों को पढ़ लोगे जब, और पढ़ने के बाद जब क्वेश्चनों को सॉल्व करोगे तो ये सारी टाइप माइंड में घूमती है, क्या ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है, वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। आगे चलूं तो दस की पावर दो माइनस दस, यहां देखूंगा ग्यारह की पावर दो माइनस ग्यारह, भैया ये सारे लॉजिक चल रहे हैं, सात की पावर दो प्लस सात, आठ की पावर दो प्लस आठ, अब यहां नौ की पावर दो प्लस के नौ, बिल्कुल सही, दस की पावर दो प्लस के दस, बिल्कुल सही है। लॉजिक तीसरे वाले को भी लगा लो, सात गुणा आठ है तो यहां आठ गुणा नौ, आठ नौ बहत्तर, नौ गुणा दस नब्बे और दस गुणा ग्यारह एक सौ दस। बात बन रही है, तीनों लॉजिक बिल्कुल एक साथ लेकर चल रहा हूं। अब जो संख्या आने वाली है यहां पर वो देखोगे ग्यारह के बाद नंबर आएगा बारह का, तो बारह के वर्ग में से आप बारह ही माइनस करोगे, या दस के बाद ग्यारह पर जाओगे, ग्यारह के वर्ग में प्लस ग्यारह ही करोगे। लास्ट वाले को देखोगे तो यहां ग्यारह गुणा बारह करना होगा, ग्यारह गुणा बारह, तो आंसर आ रहा है, आंसर आ रहा है, बताओ फटाफट से बताओ, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को?
क्लियर है? राहुल यादव जी मैं बता चुका हूं, गुरुजी कहीं नहीं गए हैं भाई, मैराथन की वजह से आज क्लास नहीं है, कोई अर्जेंट कार्य भी हो सकता है। तो मैं आपको बता दूं, कल से, कल तो मैराथन है उनकी, ठीक है ना, कल है मैराथन, परसों है, हाँ, परसों है, तो हो सकता है कोई अर्जेंट कार्य भी उनके सामने आ गया हो, तो मैं आपको बता सकता हूं। तो यही चीज है, बाकी वो आपके सामने बिल्कुल हाजिर होंगे। मैं तो बस इस चैप्टर के लिए, इस आज के लिए आपके सामने आया हूं। चलो ठीक है ना, चलो फटाफट से देखते हैं भाई मेरे, कोई दिक्कत? तीन लॉजिक आपके सामने, तीनों लॉजिकों से आंसर तो चेंज नहीं हुआ। मैं 12 की पावर 2 करूंगा, 144, 144 में से 12 घटा दो, 144 में से 12 माइनस करूंगा, आंसर आ गया 132। कोई दिक्कत किसी को? आंसर चेंज नहीं होगा, करने के तरीके चेंज हो सकते हैं। किसी के माइंड में तो ये आ गया, किसी के माइंड में पहला वाला लॉजिक आ जाएगा, किसी के माइंड में दूसरा वाला लॉजिक आ जाएगा, किसी के माइंड में तीसरा वाला आ जाएगा, और किसी के माइंड में डिफरेंस वाला भी आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, क्वेश्चन तो सॉल्व होना चाहिए बस। 11 की पावर 2 121, 121 में 11 जोड़ोगे 132 ये आ रहा, और यहां 11 गुणा 12 करोगे 132 ये आ रहा। तो लॉजिक तो बहुत सारे बन जाएंगे भाई मेरे। चलो क्लियर है, कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी फटाफट से बताएंगे सभी लोग। रजत वर्मा डिफरेंस से मस्त निकल रहा है। डिफरेंस मैं कह तो रहा हूं 90% क्वेश्चन डिफरेंस से सही होंगे, लेकिन सारे क्वेश्चन डिफरेंस से सही नहीं होंगे। इस चीज का भी ध्यान आपको रखना होगा। सारे क्वेश्चन डिफरेंस से जो गुणा वाले क्वेश्चन आएंगे ना आगे, अभी तो लॉजिक वर्ग और घन वाला चल रहा है तो इसमें तो बहुत अच्छी बात है, आप लगा सकते हो बिल्कुल, क्योंकि समान अंतर पर गाड़ी चलती है बिल्कुल, ठीक है ना। और लेकिन फंसोगे तो यहां अंतर वाले क्वेश्चन में कहां फंसोगे, जहां प्राइम नंबर वाली कंडीशन आपको मिल जाएगी, प्राइम नंबर वाली कंडीशन आपको मिलेगी। जैसे कि मैं एक क्वेश्चन ही जो लिख दूं आपके लिए, लो प्राइम नंबर वाली कंडीशन देखो जरा, यहां मैं लिखता हूं 11 का वर्ग 121, 13 का वर्ग एक सौ उनहत्तर और 11 13 फिर आता है 17 दो सौ नवासी, ठीक है, 17 के बाद 19 361। भैया मेरे अब आपसे पूछने लगेगा आगे क्या, यहां अंतर से आप मार खा जाओगे, ठीक है। चलो तो यहां जो लॉजिक लगेगा ना वो प्राइम नंबर वाला लगेगा। अगर समान समान बात चल रही है समान डिफरेंस पर तो तो अंतर वाला लॉजिक लग जाएगा बिल्कुल। मान लो क्रमागत की बात है, श्रेणी जो है एक क्रम में दी गई है, मान लो मैं आपसे कहने लगूं 2 का वर्ग 4 का 6 का 8 का ऐसे दे रखा है, अंतर से भी क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन जैसे ही प्राइम नंबर वाली कंडीशन फंसेगी ना, वहां आप थोड़ी सी परेशानी का सामना करोगे। 11 का वर्ग आप कहोगे ये तेरह का वर्ग है, इस पर जाओगे ये सत्रह का वर्ग है, इस पे जाओगे ये उन्नीस का वर्ग है। बहुत से स्टूडेंट के माइंड में आ रहा होगा जी ग्यारह और दो तेरह, फिर इसने क्या किया ग्यारह प्लस के दो तेरह, तेरह प्लस के चार सत्रह, फिर सत्रह प्लस के दो और उन्नीस, अब जी प्लस के चार कर दूं, कोई दिक्कत नहीं है, लॉजिक तो ऐसे भी बन सकता है। लेकिन मैंने जो बताया था प्रायोरिटी जो रखोगे, अगर ध्यान रखना प्रायोरिटी आपको प्राइम नंबर वाली ही लगानी है। ये ये एक प्राइम नंबर है, एक अभाज्य संख्या है ग्यारह, ग्यारह किसी से विभाजित थोड़ी होती है, ग्यारह प्राइम नंबर है। फिर ये आपका तेरह भी प्राइम नंबर है, ये भी प्राइम नंबर है, अभाज्य संख्या सत्रह, तेरह के बाद जो नंबर आता है वो सत्रह का आता है और सत्रह के बाद जो नंबर आता है वो उन्नीस का आता है। अब जो उन्नीस के बाद नंबर आएगा इक्कीस तो होती नहीं है, इक्कीस तो तीन से और सात से कट जाती है, इक्कीस के बाद क्या आएगी फिर तेईस, तेईस एक अभाज्य संख्या है, तेईस का वर्ग करोगे पांच सौ उनतीस क्या होगा, राइट आंसर होगा। पांच सौ उनतीस क्या होगा, राइट आंसर होगा बिल्कुल। ऑप्शन 441 और 529 दोनों दिए हों, फिर मैं बता तो रहा हूं 441, आप कह रहे हो जी 441 दिया हो और 529 दिया हो, गलत होगा 441, सही होगा 529। हमेशा प्राथमिकता जो दी जाएगी क्वेश्चन में वो दी जाएगी अभाज्य संख्या वाली, प्राइम नंबर वाली प्राथमिकता दी जाएगी मेरे भाई, ठीक है। कोई दिक्कत किसी को? मैं बता तो रहा हूं, अगर दोनों ऑप्शन में दिए हैं फिर भी प्राथमिकता दी जाएगी किसको, फिर भी प्राथमिकता दी जाएगी हमेशा प्राइम नंबर वाले लॉजिक को, ठीक है। इसी वजह से आपको बता रहा हूं ये क्वेश्चन। चलो देखना भाई जरा, आगे की तरफ बढ़ो, आगे की तरफ बढ़ो फटाफट से। 110, 132 फटाफट से सॉल्व कर दो, आगे की तरफ बढ़ते चल रहे हैं। 156, 182, 210, 210 और आगे कौन सी संख्या आने वाली है, आगे कौन सी संख्या आने वाली है, फटाफट से बता दो जल्दी से, जल्दी से बताएंगे सभी लोग आंसर। उसी प्रकार का क्वेश्चन है, लॉजिक भी जो अभी कराया ना इससे पहले वाला क्वेश्चन, उसी टाइप का क्वेश्चन है। आगे संख्या बता दो मुझे सभी लोग, फटाफट से बता दो जल्दी से। 240 आ गया, 240 आ गया, कामिनी कुशवाहा, विशाल कश्यप 240, बहुत सही। आगे की तरफ नवनीत कुमार दे रहे हैं 250, प्रियांशु शर्मा 232, रजत वर्मा 270। भाई कितने सारे ऑप्शन दे दिए आपने, कितने सारे ऑप्शन दे दिए, मुझे ये बता दो जरा, क्या ऐसा होगा?
अरे भाई अभी तो बताया, लॉजिक कैसे भी लगाओ सारे लॉजिक लग जाएंगे। अगर गुणा वाला लगा रहे हो तो आप कहोगे जी दस गुणा ग्यारह हो रहा है यहां तो दस गुणा ग्यारह, फिर आगे देखोगे यहां तो ग्यारह गुणा बारह हो रहा है, ग्यारह गुणा बारह, आगे देखोगे बारह गुणा तेरह हो रहा है, तेरह, आगे देखोगे तेरह गुणा चौदह हो रहा है, चौदह, और यहां चौदह गुणा पंद्रह। भैया अब किसका नंबर आएगा? यहां जो नंबर आने वाला है पंद्रह गुणा सोलह का, पंद्रह गुणा सोलह। एक तो लगा ये वाला लॉजिक। आते हैं वर्ग वाले पे, वर्ग वाले पर जाओगे दस का वर्ग प्लस का दस, दस धाम सौ और प्लस दस करूंगा एक सौ दस, फिर ग्यारह का वर्ग प्लस ग्यारह, आगे चलोगे बारह का वर्ग प्लस बारह, आगे करोगे तेरह का वर्ग प्लस तेरह, आगे करोगे चौदह का वर्ग प्लस चौदह, अब जो नंबर आएगा पंद्रह का वर्ग प्लस के पंद्रह। ठीक है, बताओ फटाफट से, कोई दिक्कत कोई परेशानी? चलो क्लियर है, क्लियर है बिल्कुल। दस ग्यारह बारह माइनस वाला भी लगा सकते हो, बिल्कुल लगा सकते हो माइनस वाला। कैसे? यहां देखोगे ग्यारह का वर्ग माइनस ग्यारह, यहां देखोगे बारह का वर्ग माइनस बारह, यहां देखोगे तेरह का वर्ग माइनस तेरह, यहां चौदह का वर्ग माइनस चौदह, यहां पंद्रह का वर्ग माइनस पंद्रह, यहां सोलह का वर्ग माइनस सोलह, ये भी लग सकता है। अब तीन तीन लॉजिक लग रहे हैं तो आपकी समझ में जो आ जाए उससे कर लो क्वेश्चन को सॉल्व। अंतर से करोगे तो भी आंसर चेंज नहीं होने वाला, तो भी आंसर चेंज नहीं होने वाला। फटाफट से बता दो, सोलह गुणा पंद्रह करोगे आंसर आ जाएगा कितना, सोलह पंजे अस्सी और सोलह कम सोलह आठ चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस ये आया। पंद्रह का वर्ग होता है दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस में पंद्रह जोड़ोगे दो सौ चालीस, सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन में से सोलह घटाओगे दो सौ चालीस। आंसर चेंज नहीं होने वाला बिल्कुल भी, किसी भी हालत में, किसी भी हालत में आंसर चेंज नहीं होगा, बिल्कुल सही है दो सौ चालीस। हाँ काफी लॉजिक लगते हैं लेकिन आंसर चेंज नहीं होगा, ठीक है ना। चलो आगे की तरफ बढ़ते हैं। देखो जरा आगे की तरफ क्वेश्चन है सभी लोगों के लिए, आंसर देंगे सभी लोग। दो क्वेश्चन लिख रहा हूं, एक दो दस सैतीस, ये आसान सा क्वेश्चन है। एक दो दस सैतीस एक सौ एक आगे क्या, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन है दो पंद्रह, चार, सैतालीस, सात, आगे एक सौ अट्ठारह और यहाँ पर ग्यारह। और आपसे पूछा गया है यहाँ पर दो संख्याएं आपको बतानी है, दो संख्याएं आपको निकालनी है। इस कॉलम में कौन सी संख्या आएगी और इस कॉलम में कौन सी संख्या आने वाली है। ये दो क्वेश्चन आपके लिए। पहला बिल्कुल आसान है, सभी लोग राइट आंसर दे देंगे, बिल्कुल बहुत सही बात है। दूसरे में थोड़ा सा खर्च करना होगा माइंड, ठीक है। चलो बताओ तो पहले का आंसर बताओ सबसे पहले, चलो फटाफट से बता दो सभी लोग राइट आंसर क्या होने वाला है पहले क्वेश्चन का। एक दो दस सैतीस एक सौ एक, एक दो दस सैतीस, देखियो कितना आसान क्वेश्चन दे दिया, ये भी एग्जाम का ही आया हुआ क्वेश्चन है। अब कहोगे जी ऐसा भी मिल जाएगा क्या एग्जाम में? बिल्कुल मिल जाएगा, बिल्कुल मिल जाएगा। कौन मना कर रहा है कि नहीं मिलेगा? देखियो जीरो का वर्ग प्लस एक, बिल्कुल सही है। आगे देखोगे एक का वर्ग प्लस एक, आगे देखोगे तीन का वर्ग प्लस एक, यहां देखोगे छह का वर्ग प्लस एक, आगे जाओगे दस का वर्ग प्लस एक। अब इसमें क्या लॉजिक लगाया उसने, जीरो से एक पर गया प्लस वन किया, एक से तीन पर गया प्लस दो किया, तीन से छह पर गया प्लस तीन, छह से दस पर प्लस चार। अब जो नंबर आएगा वो आएगा मेरे भाई पंद्रह का, यानी कि पांच जुड़ेंगे अब की बार, पांच जुड़ेंगे। जीरो का वर्ग प्लस एक, एक का वर्ग प्लस एक, तीन का वर्ग प्लस एक, छह का वर्ग प्लस एक, दस का वर्ग प्लस एक, एक दो तीन चार पांच। जब दस में पांच जोड़ूंगा कितना हो जाएगा पंद्रह, और पंद्रह के वर्ग में एक जोड़ दूंगा कितना आंसर होगा बताना जरा सभी लोग। क्या दो सौ छब्बीस आप लोगों का आंसर आया? दो सौ छब्बीस, दो सौ तीस भी दे रहे हैं, देखिए जरा ऐसा क्यों करते हो, ऐसा क्यों करते हो, फटाफट से बताएंगे सभी लोग। देखिए भाई जरा ऊपर, भैया ऑफलाइन तो चली नहीं रही, ऑफलाइन पढ़ोगे कहाँ से? ये कह रहा है ऑफलाइन पढ़ना चाहता हूँ, ऑनलाइन ही पढ़ो, ऑफलाइन बंद है, ऑफलाइन नहीं चल रही, ऑनलाइन ही क्लास चल रही है, ऑनलाइन ही आपका बैच आएगा यूपी पुलिस के लिए, और जैसे ही वैकेंसी आएगी तुरंत बैच आएगा आपके लिए। अभी फिलहाल में ऑनलाइन फ्री बैच चल रहा है, पेड बैच जब आएगा आपके लिए जैसे ही वैकेंसी आएंगी आपके सामने, ठीक है ना। चलो देखना भाई जरा, पहले क्वेश्चन का तो आंसर आ गया, अगर मैं दूसरे की बात करूं क्या दूसरे का आंसर आप लोग निकाल पाओगे? बताओ फटाफट से सभी लोग, सभी लोग बताओ फटाफट से, क्या दूसरे क्वेश्चन का आंसर आप लोग निकाल पाओगे? यहां देखना जरा, दो से चार पर गया, एक छोड़कर प्लस के दो हो रहे हैं। चार से सात पर जाऊंगा, प्लस के तीन हो रहे हैं। सात से ग्यारह पर गया, प्लस चार हो रहे हैं। कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को? एक छोड़कर एक। दो से चार पर गया प्लस दो, चार से सात पर गया प्लस तीन, सात से ग्यारह पर गया प्लस चार। अब जो ग्यारह से आगे की तरफ चलना है वो अब कितने का नंबर आएगा प्लस करने का? जी प्लस पांच का नंबर आएगा, प्लस पांच। दो तीन चार पांच, ग्यारह में पांच जोड़ दो, क्या यहां जो संख्या आने वाली है वो सोलह आने वाली है? सोलह आएगी। लास्ट में जो संख्या है वो सोलह आने वाली है, फिक्स हो गया। एक आंसर मिल चुका है। दूसरे की तरफ आओ, दूसरे की तरफ आओ। ये पंद्रह कैसे आया? मैं कहूं चार की पावर दो माइनस का एक, पंद्रह जो आया वो चार की पावर दो माइनस एक करके आ रहा है। देखना जरा, ये चार की पावर दो माइनस का वन, ये लॉजिक लगा यहां पर। अगले सैतालीस की बात करूं, सात की पावर दो माइनस दो हो रहा है यहां पर, बहुत अच्छी बात है। अगले वाले पर देखना, ये किसके पास है? ये तो ग्यारह के वर्ग के पास है। ग्यारह का वर्ग 121, उसमें से तीन घटाए हुए हैं, ग्यारह का वर्ग माइनस तीन। लेकिन अब मैं यहां देखूंगा चार तीन सात चार ग्यारह ग्यारह चार पंद्रह, ऐसे भी हो सकता है क्या? हो सकता है, हो सकता है। चार तीन सात चार ग्यारह ग्यारह और पांच सोलह, ऐसे भी बन सकता है। वरना वरना यहीं से देख लो, चार के वर्ग में से एक घटा दिया, सात के वर्ग में से दो घटा दिए, ग्यारह के वर्ग में से तीन घटा दिए। अब जो नंबर आएगा सोलह के वर्ग में से कितने घटाओगे? चार घटाओगे, चार। तो सोलह की पावर दो माइनस के चार, ये होगा आपका राइट आंसर। सोलह की पावर दो कितना हो जाएगा? दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन में से चार घटा दूंगा दो सौ बावन, दो सौ बावन यहां आया, आगे की जो संख्या थी वो सोलह थी, तो आंसर हमारा रहा दो सौ बावन कॉमा सोलह। दोनों के दोनों संख्याएं हमारी निकल के आती हैं दो सौ बावन कॉमा सोलह। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को हो तो बताओ फटाफट से। आगे की तरफ चलते हैं, फिर फिर आगे की तरफ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सभी लोग बताओ मुझे राइट आंसर क्या है। अब अब जो क्वेश्चन आएंगे वो आएंगे अंतर पर, लेकिन अंतर क्या होंगे? वो वर्ग वाले ही अंतर होंगे। जैसे मान लो मैं आपसे कहने लगूं कि कोई दो संख्या मैं आपके सामने लिख दूं, मानो मैंने लिख दिया आपके लिए, एक लिख दिया यहां पर मैंने सौ, और आगे लिख दिया 116, तो आप कहोगे 100 में और 116 में कितने का अंतर है? 16 का। तो ये 16 4 का वर्ग है। ये 16 कितने का वर्ग है? 4 का वर्ग। तो अब जो अंतर आएंगे वो वर्ग पर आधारित अंतर वाले क्वेश्चन मिलेंगे, वर्ग पर आधारित अंतर वाले। ठीक है, चलो जी आओ फटाफट से नेक्स्ट टाइप की तरफ। नेक्स्ट टाइप क्या कहती है, जल्दी से देखो सभी लोग, मैं क्वेश्चन लिख रहा हूं। ये आसान पता क्यों लग रहे हैं, जैसे ही ये क्वेश्चन अगर आपको एग्जाम में मिलेंगे ना तो फिर आप कहोगे जी ऐसा भी हो सकता है क्या, ऐसा भी हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। अंतर की तरफ सबसे पहले स्टूडेंट जो क्वेश्चन को सॉल्व करने की जो माइंड में कंडीशन आती है वो यही आती है कि क्वेश्चन को कैसे ना कैसे डिफरेंस पर सॉल्व कर लो, डिफरेंस पर। और बताया भी जाता है 90% क्वेश्चन जो है वो डिफरेंस पर सॉल्व होते हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन डिफरेंस से सारे सॉल्व नहीं होते, तो उनके लिए जो 10% बचे हुए हैं उनके लिए हमें पूरा चैप्टर पढ़ना होता है अच्छे से, क्योंकि पता नहीं कौन सा लॉजिक हमको देखने को मिले। चलो देखना भाई जरा, 500, 484, 459, 423, अब कौन सी संख्या आने वाली है आगे की तरफ बताएंगे सभी लोग फटाफट से। क्या इसका आंसर आप लोग निकाल पाओगे? क्या इसका आंसर आप लोग निकाल पाओगे? बताएंगे सभी लोग, बिल्कुल जबरदस्त। मैं कहूं 500 से 484 आया, किस प्रकार आया? 484 से 459 पर जाओगे, 459 से 423 पर जाओगे, फिर यहां पर आपकी संख्या निकल कर आएगी। चलो देखना भाई, 500 और 484 में कितने का डिफरेंस है मेरे भाई, घटाओगे 16 का अंतर आया, माइनस के 16। आगे चलूंगा 14 9 5, आगे देखा यहां 7, 7 में से 5 गया 2, माइनस के 25। आगे की तरफ चलूंगा 9 में से 3 गया 6 और 5 में से 2 भैया माइनस छत्तीस। बन गया ना वर्ग वाला डिफरेंस, वर्ग वाला। ये 4 की पावर 2 होता है, ये 5 की पावर 2 होता है, ये 6 की पावर 2 होता है, और यहां अब जो नंबर आएगा 7 की पावर 2 यानी कि माइनस के उनचास। उनचास घटाओगे किसमें से? 423 में से। 472 होगा। कौन कह रहा है 472 होगा? अरे भाई घटते क्रम में जा रहे हैं, 472 तो आएगा ही नहीं। 500 से 484, फिर 459, 423, 472 कैसे निकालोगे? ये तो घटते क्रम में आ रहे हैं, आंसर तो कम ही आएगा 423 से। 472 क्यों निकाला? आरती जी ने 472 दिया है, गलत दिया है, गलत दिया है 472। और बार बार उसी मैसेज को मत भेजो क्योंकि 472 गलत है। अभी भी 374 और 375 वाले भी आ रहे हैं। 375 वाला कौन है? जिसान बैग। पिटेगा ये तो पिटेगा, महान मूर्त।
अरे तीन सौ चौहत्तर भी आ रहा है, देखो तीन सौ चौहत्तर भी आ रहा है, सबका तीन सौ चौहत्तर आ रहा है, तीन सौ तिरसठ भी आ गया। अरे भाई हद कर दी, हद कर दी। ओ भाई मेरे, ये तेरह चार सौ तेईस, क्या चार सौ तेईस में से उनसठ नहीं घटा सकते? अब मुझे ये बताओ, यहां भी यहां भी अलग अलग आंसर आ रहे हैं, एक का चार सौ ग्यारह ही आ गया, एक का चार सौ ग्यारह, तेरह, तेरह में से नौ घटाओगे कितने? चार, यहां ग्यारह, ग्यारह में से चार गया सात, यहां बचा आपका तीन, तीन सौ चौहत्तर क्या है? राइट आंसर है तीन सौ चौहत्तर, तीन सौ चौहत्तर राइट आंसर है, बिल्कुल सही, बिल्कुल गजब। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को? क्लियर है बिल्कुल। तीन सौ चौहत्तर ही तो था, नहीं तीन सौ पिछहत्तर लिखा था किसी ने, तीन सौ पिछहत्तर लिखा था। चलो भैया एक और क्वेश्चन, चलो ये अगर सही आ गया तो अब वाला बता दो, अब वाला बताओ सभी लोग फटाफट से। दो सौ तीस, दो सौ छियालीस, दो सौ इकहत्तर, बिल्कुल बता सकते हो आसानी के साथ, यही लॉजिक लगाना है, बिल्कुल सेम। अंतर वाला, वर्गों का अंतर की कंडीशन देखने को मिलेगी, वर्ग के अंतर वाली। एक एक क्वेश्चन मैं और लिख रहा हूं, देखो ये बहुत ज्यादा खतरनाक, दो दस चौरासी आ गए क्या है? चलो बताना जरा फटाफट से बताएंगे सभी लोग, क्योंकि एग्जामिनर जो है ना अपने पास से लॉजिक बनाता हुआ चले जाएगा। तो लॉजिक आप भी बना सकते हो, टाइप भी आप क्रिएट कर सकते हो, वर्ग पर, घन पर, और घात तीन, घात चार, घात पांच, कैसे भी क्वेश्चन मिल सकता है एग्जाम में, किसी भी टाइप से क्वेश्चन मिल सकता है एग्जाम में, ठीक है ना मेरे भाई। चलो पहले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, बिल्कुल ही आसान है, सभी लोग इसका राइट आंसर बिल्कुल आसानी के साथ बता सकते हो। मैंने बताया अंतर जो होगा एक परफेक्ट परफेक्ट स्क्वायर होगा, परफेक्ट स्क्वायर। 230 और 246 में जो अंतर आने वाला है वो कितने का है? 16 का अंतर। अब की बार क्या हो रहे हैं? प्लस 16 हो रहे हैं, प्लस प्लस हो रहे हैं। तो आगे देखोगे 11 में से 6 गया 5, यहां 25 प्लस के 25, यहां कितने? यहां 36 प्लस के हो गए। अब नंबर आएगा उनचास प्लस का। क्यों आएगा? क्यों आएगा? ये 4 का वर्ग है, ये 5 का वर्ग है, ये 6 का वर्ग है, और ये मेरे भाई 7 का वर्ग है, 7 का स्क्वायर। कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को बताओ फटाफट से। चलो बिल्कुल 307 में उनचास जोड़ोगे 356 बिल्कुल सही है, बहुत सही, बहुत गजब। ये गलत नहीं हुआ, देख लो किसी का, क्योंकि जब लॉजिक हमारे सामने आ जाएगा एक बार, अगर उसी लॉजिक पर दूसरा क्वेश्चन मिलता है तो कोई भी बंदा उसको गलत नहीं करेगा। अगर गलत करता है तो फिर उसका जो है माइंड पता नहीं कैसा काम कर रहा है, वो मुझे भी मालूम नहीं है। तीन सौ छप्पन बिल्कुल सही दे रहे हो सभी लोग, बहुत गजब, बहुत गजब। अब बात आती है दूसरे वाले की, क्या दूसरे वाले का आंसर दे पाओगे? फटाफट से बता दो मुझे। सेकंड 220 राहुल बंसल, चलो बताओ तो मुझे दूसरे का आंसर किस प्रकार से आप लोग दोगे, फटाफट से बताओ जल्दी से सभी लोग। नवीन आंसर 220, 220, 130, 374। अभी तक मुझे सही आंसर नहीं मिला। आप कह रहे तो आप कह रहे थे जी केड़ा वाला क्वेश्चन रख दो, हार्ड वाला रख दो। अभी तक तो आप इतने सारे स्टूडेंट क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हो, अभी तक तो मुझे आंसर किसी का भी सही नहीं मिला। प्रतिमा सिंह एक हजार बहत्तर, सॉरी एक हजार बत्तीस जो है ये भी गलत है, ये भी गलत है। अभी तक आंसर सही नहीं मिला मुझे, मुझे सही नहीं मिला, नो आइडिया। अच्छा आंसर बताओ तो फटाफट से क्या आ रहा है सही। छह सौ अड़तालीस तो रख तो दिया हार्ड वाला क्वेश्चन। अब ये कह रहे हैं कि जी पेपर हार्ड हार्ड मिलते हैं पेपर में, तो रख दिया मैंने हार्ड, चलो। लेकिन मैं अगर पहले ही क्वेश्चन को हार्ड रख दूंगा तो भैया जो नए स्टूडेंट हैं उनको कैसे समझा पाऊंगा चीजों को, ये बताओ उनको कैसे समझा पाऊंगा अगर पहला ही क्वेश्चन मैं ये रख देता हूं। देखो सारे के सारे आप गलत ही आंसर दे रहे हो, मुझे अभी तक किसी का भी राइट आंसर नहीं मिला क्योंकि मैंने ऑप्शन नहीं लिए रखे, ऑप्शन नहीं रखे इसी वजह से गलत आ रहे हैं। अगर मैं ऑप्शन रखता तो आप लोग कहीं ना कहीं पकड़ जाते बात को, कहीं ना कहीं पकड़ जाते बात को। चलो ऑप्शन भी रख दूं मेरे भाई, ऑप्शन दिए थे एग्जामिनर ने कुछ इस प्रकार से, और इस प्रकार से ऑप्शन दिए थे, इस प्रकार से ऑप्शन दिए थे। रोहित कुमार बहुत गजब मेरे भाई, बहुत गजब, रोहित कुमार बेस्ट, बिल्कुल बहुत गजब का आंसर दिया है मेरे भाई।
बहुत गजब का आंसर दिया है। वरुण कुमार 1024 नहीं होगा, नहीं होगा, नहीं होगा। चलो आंसर आया 1028। अब लड़ी लग जाएगी, झड़ी लग जाएगी एकदम 1028 वाली, 1028। तो लॉजिक देखो किस प्रकार से है, किस प्रकार से है लॉजिक देखना जरा। एक की पावर दो और नहीं, एक की पावर एक किया जाएगा, एक की पावर दो प्लस का एक, यहां देखो एक की पावर दो प्लस का, यानी एक की पावर दो की गई। आगे चलता हूं, यहां इसने क्या किया, दो की पावर तीन करी, क्योंकि मैं इसमें जा सकता हूं दो रास्ते से, तीन की पावर दो प्लस वन भी लिख सकता हूं और यहां दो की पावर तीन प्लस का दो भी लिख सकता हूं। तो लॉजिक पकड़ना होगा कौन सा वाला बेस्ट होगा, या तो ये मिलेगा लॉजिक या ये वाला लगेगा। वो अगली संख्या पर निर्धारित करता है कि अगली संख्या पर कौन सा लॉजिक लग रहा है। ये इक्यासी के पास है, इक्यासी का तो हो सकता है नौ के वर्ग के पास वाली कंडीशन बन रही हो, हो सकता है वर्ग वाली तो ये भी बन रही थी सारी। अगर मैं आपसे कहूं कि आप लोग आंसर दोगे बहुत गजब, मुझे पता था आपने सही आंसर दिया था, एक की पावर दो प्लस एक लगाया आपने जी, तीन की पावर दो प्लस एक लगाया, तीन तिया नौ और एक दस, लेकिन यहां उसने नौ की पावर नौ की पावर दो प्लस के तीन किए हुए थे, तो यहां ऐसा लॉजिक कहां से आ गया? यहां तो एक एक जोड़ रहा है, यहां तीन जोड़ रहा है, और फिर एक से तीन पे गया, फिर तीन से नौ पे गया, तो ये कैसा लॉजिक, ये कैसा लॉजिक? तो यहां देखो क्रम से एक दो और यहां आ रहा है तीन, तीन की पावर चार प्लस के कितने, तीन जोड़ दिए, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस तिया इक्यासी, इक्यासी में तीन जोड़ोगे चौरासी। देखो एक, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद जो नंबर आने वाला है वो आएगा चार का। घात बढ़ती हुई जा रही है, पहले वर्ग किया, फिर घन किया, फिर घात चार की, अब जो नंबर आएगा घात पांच का, पावर पांच, पावर पांच आएगा और प्लस कितना करूं इसमें वो यहां से मालूम पड़ेगा। पहले एक प्लस किया, फिर दो प्लस, फिर तीन प्लस, अब जो नंबर आएगा वो प्लस चार का नंबर आएगा। प्लस चार, चार की पावर पांच कितना होता है, चार चौके सोलह, चौका चौसठ, चौका दो सौ छप्पन, चौके एक हजार चौबीस। एक हजार चौबीस में चार जोड़ोगे एक हजार अट्ठाईस आंसर होगा। होगा या नहीं बताओ सभी लोग, पकड़ियो भाई क्या कह रहा है, ये गलत बात है। राज बन क्या है, भड़ाना नाम क्या लिखा है इसने, बंदना है। अरे भैया मेरे, मैं बता तो चुका हूं आपको कि आज संदीप सर किसी अर्जेंट कार्य की वजह से नहीं आ पाए हैं, जिस वजह से क्लास मैं ले रहा हूं। तो कोई परेशानी वाली बात हो गई ये बता दो जरा, चीजें समझ में नहीं आ रही ये बताओ फटाफट से।
ये वो लोग हैं जो पढ़ते तो हैं नहीं, मुझे पता है पढ़ने वाले स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम कभी नहीं होती, टीचर कितनी बार चेंज हो जाओ उसे तो अपने पढ़ने पर फोकस होता है। हाँ, टीचरों का पढ़ाने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, लेकिन पढ़ने वाले स्टूडेंट को कभी भी प्रॉब्लम नहीं होती। ये तो वो हैं जो पढ़ते तो हैं नहीं, बस वैसे ही आते हैं, कमेंट करते हैं और चले जाते हैं, ठीक है ना। चलो ऐसे इनको पकड़कर पहुंचा दो भैया, सीधे उनको हवाई जहाज की सैर करा दो, ठीक है। एक की पावर दो प्लस एक, दो की पावर तीन, देखो पावर भी बढ़ती हुई गई, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, पावर भी बढ़ती गई और नंबर भी बढ़ते गए, प्लस वाले plus one, plus two, plus three, plus four, answer आ गया एक हजार अट्ठाईस। कोई दिक्कत किसी को, कोई परेशानी बताओ फटाफट से, कोई दिक्कत तो नहीं है? नहीं है तो चलो आगे की तरफ। बहुत अच्छा क्वेश्चन था, एग्जाम का ही आया हुआ क्वेश्चन है ये वाला, ये मैं आपको बता दूं ये एग्जाम का ही आया हुआ क्वेश्चन था, ठीक है। सारी चीज मिलेंगी भाई मेरे, सारी चीजें बिल्कुल मिलेंगी आपको। आगे आ जाओ फटाफट से। अब आती है बात घन पर आधारित क्वेश्चनों पर। अब तक तो चल रही थी बात वर्ग, देखो डिफरेंस से कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको जो अच्छा लगे क्वेश्चन को उससे सॉल्व कर लिया करो। घन पर आधारित, घन आधारित प्रश्न, घन आधारित, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं सबसे बेसिक वाले क्वेश्चन से, स्टार्ट करता हूं। आठ, सत्ताईस, चौसठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ सोलह, ये याद होने चाहिए। पावर तीन भी क्या है, याद होनी चाहिए, कम से कम सोलह तक याद कर लेना, क्योंकि ये सोलह वाला जो है ना, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। सोलह आपने देखा होगा जब आप साद चक्रवृद्धि ब्याज करते हो तो वहां आपने देखा होगा ये बहुत ज्यादा चीज आती है। एक तो पांच की पावर तीन वाला और छह की पावर तीन वाला, जो पांच परसेंट दस परसेंट जो आप करते हो ना, एक दस और ग्यारह वाला, एक बीस और इक्कीस वाला। पांच का वर्ग एक सौ पच्चीस, सॉरी पांच की पावर तीन और छह की पावर तीन दो सौ सोलह। यहां दस पे जाओगे एक हजार और तेरह सौ इकतीस, ये बहुत आते हैं। बीस का वर्ग घन करोगे आठ हजार और ये आपका बानवे सौ इकसठ, बानवे सौ इकसठ बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। ये तो ज्यादातर बहुत ज्यादा देखा गया है, आठ हजार और बानवे सौ इकसठ वाला भी, ठीक है ना। तो ये सारी चीजें भैया याद करने से ही आपके समझ में आएंगी। अगर मैं बात कहूं आठ जो है वो दो की पावर तीन होता है, सत्ताईस जो है वो तीन की पावर तीन होता है, चौसठ चार की पावर तीन, एक सौ पच्चीस पांच की पावर तीन, दो सौ सोलह छह की पावर तीन। अब जो नंबर आएगा वो सात की पावर तीन का आएगा। अगर याद है तो फटाफट से दो सेकंड में आंसर आ गया। दो सेकंड में सात की पावर तीन, तीन सौ तैतालीस होता है, तीन सौ तैतालीस। अब करना जरा अंतर से क्वेश्चन को, यहां गड़बड़ा जाएगी गाड़ी, ठीक है। चलो क्लियर है, बहुत सही, तीन सौ तैतालीस बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात, बहुत गजब।
चलो नेक्स्ट की तरफ आओ फटाफट से, नेक्स्ट की तरफ आओ जल्दी से, बताना जरा आंसर। इसी प्रकार का क्वेश्चन, आठ सत्ताईस एक सौ पच्चीस तीन सौ तैतालीस, आगे क्या, बताना जरा। इसी प्रकार का क्वेश्चन, इसी प्रकार का क्वेश्चन आपके सामने, इसी प्रकार का क्वेश्चन है, बताओ। आठ सत्ताईस एक सौ पच्चीस तीन सौ तैतालीस, बस थोड़ा सा लॉजिक चेंज किया, अब की बार एक सौ पच्चीस के बाद दो सौ सोलह नहीं दिया। अब तक तो हम दो सौ सोलह वाले क्वेश्चन को कर रहे थे, आगे वाली संख्या हमने आसानी के साथ निकाली। आप कहोगे जी दो की पावर तीन है, तीन की पावर तीन है, यहां तक तो गाड़ी गई बिल्कुल सही, ये तीन की पावर तीन, लेकिन बीच में से चौसठ गायब कर दिया जो चार की पावर तीन था उसको खा गया बीच में से। अब आ गया पांच की पावर तीन पे डायरेक्ट, और फिर यहां सात की पावर तीन। देखियो आ गया वही प्राइम नंबर वाला लॉजिक, मैंने क्या बताया था, मिल जाएगा question, prime number prime number prime number prime number. अब जो आगे की संख्या है वो भी प्राइम नंबर ही होनी चाहिए। दो तीन पांच सात, सात के बाद जो अभाज्य संख्या होती है वो होती है ग्यारह, तो ग्यारह की पावर तीन करोगे आंसर आ जाएगा। सात सौ उनतीस जो दे रहे हैं वो गलत है, सात सौ उनतीस दोगे, सात सौ उनतीस मिलेगा भी ऑप्शन में बता रहा हूं, और सात सौ उनतीस एग्जामिनर शुरुआत में ही रखता है कि स्टूडेंट फटाफट से माइंड में बस ये चीज फंसी हुई है कि सात सौ उनतीस आने की संभावना, भाई सात के बाद नौ की पावर तीन कर दो, नौ नौ में इक्यासी निम्मा सात सौ उनतीस, वो सात सौ उनतीस गलत हो जाता है, गलत। ठीक है, लॉजिक जो लगेगा प्राइम नंबर वाला हमेशा सबसे पहले लगाओगे, ग्यारह की पावर तीन करोगे तेरह सौ इकतीस, बेस्ट सॉल्यूशन बेस्ट आंसर एकदम क्लियर है। कोई दिक्कत किसी को कोई परेशानी हो तो बताओ फटाफट से। अंशुल यादव एक हजार अट्ठाईस पिछले क्वेश्चन पे ही पड़े हो अभी क्या? अरे वाह, चलो भैया आगे की तरफ चलो फटाफट से, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलो, जल्दी से बताएंगे सभी लोग। देखना जरा कितना बेहतरीन क्वेश्चन देता हूं आपके लिए, कितना बेहतरीन क्वेश्चन देता हूं। एक सौ छब्बीस, दो सौ अट्ठारह, दो सौ अठारह, तीन सौ छियालीस, तीन सौ छियालीस, पांच सौ सोलह, सात सौ चौंतीस, पांच सौ सोलह, सात सौ चौंतीस और आगे कौन सी संख्या आने वाली है? देखना जरा भाई फटाफट से देखो। देखो यहां ये क्वेश्चन ऐसे लग रहे होंगे आपको, अजय ये तो आसान है। क्यों लग रहे हैं आसान मैं भी बता दूं, क्योंकि मैंने ऊपर टॉपिक तो डाल दिया ना ऊपर के घन पर आधारित। अगर मैं अगर आपके सामने पांच छह क्वेश्चन सभी टाइपों से लिख दूं तब घूमने लगोगे धीरे धीरे, लेकिन जब सारे टाइपों को पढ़ लोगे ना, एक एक करके सभी टाइपों को पढ़ लोगे, तो वो सारी चीजें माइंड में आपके में भी घूमेंगी कि भाई ये लॉजिक भी लग सकता है, ये लॉजिक भी लग सकता है, ये लॉजिक भी लग सकता है। तो वो आपको देखना होगा। आंसर बताओ फटाफट से, जल्दी से सभी लोग। 126, 218, 346, 516, 734, आगे कौन सी संख्या आने वाली है? 126 पे जाओ, 126 पे जाना कैसे जा सकते हो? पांच के पास वाला ही तो है। पांच की पावर तीन कितना होता है? 125। 125 में एक जोड़ रखा है इसने। यहां जाना, ये तो छह के पास वाला है, छह की पावर तीन और प्लस के दो जोड़ दिए, क्योंकि छह छिंग छत्तीस छिक्का दो सौ सोलह होता है। 216 में कितने जोड़ दिए? दो जोड़ दिए। आगे चलना जरा, सात की पावर तीन, तीन सौ तैतालीस में तीन जोड़ दिए। आगे चलोगे, आठ की पावर तीन प्लस के चार जोड़ दिए। देख लो, पांच छह सात आठ, यहां नंबर है नौ। नौ की पावर तीन में कितने जुड़ रहे हैं? पांच। नौ नौ इक्यासी निम्मा सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस में पांच जोड़ोगे, नौ और पांच चौदह, सात सौ चौंतीस। अब जो नंबर आने वाला है वो कितने का? दस की पावर तीन प्लस के छह। दस की पावर तीन, क्या एक हजार छह से अलग तो नहीं आ रहा? पंकज कुशवाहा एक हजार पांच क्यों लिख रहे हो? क्या टाइपिंग मिस्टेक करी या जोड़ने में गलती करी? एक ने तो दस हजार छह दे दिया। अरे ये टाइपिंग मिस्टेक मत करो, गलत कर बैठोगे। दस की पावर तीन होता है एक हजार, एक हजार में छह जोड़ोगे एक हजार छह होगा राइट आंसर। बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर एक हजार छह। क्लियर है? बहुत सही, बहुत गजब, बहुत गजब, बेहतरीन, बहुत गजब। आगे की तरफ आओ, नेक्स्ट टाइप पर देखना जरा फटाफट से अगला क्वेश्चन आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए अगला क्वेश्चन बताओ फटाफट से जल्दी से आंसर। दस, उनतीस, छियासठ, इसी प्रकार का है आंसर आना चाहिए सभी लोगों का। 127, 218 और आगे क्या, यही टाइप है, आंसर सबका सही आना चाहिए बिल्कुल एक बार में, एक बार में सबका सटीक आंसर आना चाहिए बिल्कुल एकदम। दस, उनतीस, छियासठ, एक सौ सत्ताईस, दो सौ अट्ठारह और आगे कौन सी संख्या आने वाली है ये आपको बतानी है। फटाफट से बताओ सभी लोग। वही लॉजिक लगेगा जो अभी मैंने आपको बताया था, बिल्कुल सेम उसी पर आधारित। अब ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए किसी भी स्टूडेंट का, ठीक है। चलो बताओ सभी लोग, दस, दस की तरफ जाओगे कैसे जाओगे? दो की पावर तीन प्लस के दो जुड़ रहे हैं, दो, यहां तो दो जोड़ दिए भैया। उनतीस पे जाइयो, कैसे कैसे जाओगे? उनतीस पे जाओगे, तीन की पावर तीन प्लस के दो, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस और उसमें दो जोड़ दिए उनतीस हो गया। इस पर जाओगे चार की पावर तीन प्लस के दो, अब की बार सभी में दो जोड़ रहा है अपनी तरफ से। जो परफेक्ट क्यूब थे उनमें दो दो जोड़ता चला गया अपने पास से। दो की दो का क्यूब प्लस दो, तीन का क्यूब प्लस दो, चार का क्यूब करोगे प्लस दो, और यहां नंबर आ रहा है भैया पांच की पावर तीन और प्लस दो, यहां नंबर आ रहा है छह की पावर तीन प्लस दो, अब जो नंबर आएगा सात की पावर तीन और प्लस का दो, सात की पावर तीन में प्लस दो कर दो, आंसर तैयार है, आंसर तैयार है सभी लोगों का। बहुत गजब, बहुत गजब। 345 विशाल कश्यप बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। मुकेश कुमार बिल्कुल सही। ओम प्रकाश गलत कर बैठे मेरे भाई, 443 दे दिया। अच्छा जी, अरे सात की पावर तीन कितना होता है? 343 होता है। 343 में कितने जोड़ रहा है? दो जोड़ने हैं, 345 राइट आंसर होगा, 345। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी किसी को फटाफट से बता दो मुझे। चलो जी, गजब की बात, बिल्कुल गजब की बात, बहुत सही। नेक्स्ट, नेक्स्ट की तरफ आ जाओ फटाफट से। देखना भैया जरा, पच्चीस, पच्चीस, अब तक तो प्लस वाले थे, क्या माइनस वाला भी क्वेश्चन मिल सकता है? बिल्कुल मिल सकता है, बिल्कुल बिल्कुल मिल सकता है। 234, 341 और आगे कौन सी संख्या आने वाली है? अब तक तो प्लस वाला क्वेश्चन था, यानी कि परफेक्ट क्यूब में प्लस प्लस कर रहा था। अब परफेक्ट क्यूब में माइनस भी तो कर सकता है, माइनस भी कर सकता है, तो माइनस वाला क्वेश्चन आपके सामने है। बताना जरा, बताना जरा क्या आएगा आपका राइट आंसर इस वाले क्वेश्चन का, बताओ जल्दी से। 25, 62, 123, 234, 341 और आगे क्या, कौन सी संख्या यहां पर आने वाली है? बहुत गजब। रोहित कुमार, दीपक मौर्य, विशाल कश्यप भाई, ऑप्शन, ऑप्शन नहीं दूंगा अभी, ऑप्शन दूंगा जब क्वेश्चंस आपके सामने होंगे। यहां तो टाइप क्लियर करा रहा हूं, ऐसे ही आंसर बताते चले जाओ। लॉजिक बता तो दिया मैंने, लॉजिक ऊपर लिख दिया, घन वाला लॉजिक लगेगा, क्यूब वाला तो क्यूब वाला ही लगाते चले जाओ, कुछ देखना ही नहीं है। यहां देखोगे तीन की पावर तीन में से कितने घट रहे हैं, सत्ताईस में से दो घटा दिए पच्चीस। यहां देखूंगा चार की पावर तीन में से दो घटा दिए बासठ आ गया। यहां देखोगे यहां कितना, पांच की पावर तीन एक सौ पच्चीस, दो घटा दिए जी बिल्कुल। यहां देखोगे छह की पावर तीन, छह की पावर तीन में से कितने घटाओगे, दो सौ, ओहो ये दो सौ चौंतीस ना होकर दो सौ चौदह होगा, ये गलत लिख दिया, चलो इसको सही करो।
ये होगा आपका 214, क्योंकि 6 की पावर 3 तो 216 होता है, 216 में से 2 घटाए 214, और यहां देखोगे 341 से देखोगे 7 की पावर 3 माइनस के 2, 343 में से 2 घटाओगे 341। अब जो नंबर आएगा यहां पर कौन सी वाली संख्या का आएगा, 8 की पावर 3 माइनस 2 घटा दो, 8 की पावर 3 माइनस 2 करोगे, राइट आंसर बिल्कुल आपके सामने है 510, बिल्कुल सही दे रहे हैं सभी लोग, बहुत गजब जी, बहुत गजब, मौज कर दी एकदम, बिल्कुल राइट आंसर। 512, 8 की पावर 3 माइनस 2 करोगे 510, 510 बिल्कुल बेस्ट होगा, बिल्कुल बेस्ट, बहुत सही। तीन की पावर तीन की पावर तीन करोगे सत्ताईस, सत्ताईस में से दो घटा दिए पच्चीस, चार की पावर तीन चौसठ होता है, दो घटाए बासठ, पांच की पावर तीन एक सौ पच्चीस होता है, दो घटाए एक सौ तेईस, छह की पावर तीन दो सौ सोलह, दो सौ सोलह में से दो घटाओगे दो सौ चौदह, सात की पावर तीन तीन सौ तैतालीस में से दो घटाए तीन सौ इकतालीस, नंबर आएगा आठ का, आठ की पावर तीन माइनस दो करोगे पांच सौ दस बिल्कुल सही होगा, बिल्कुल सही। दो क्वेश्चन और हैं आप लोगों के लिए, फटाफट से आंसर बताएंगे दो क्वेश्चनों का, दोनों एक साथ लिख रहा हूं बोर्ड पर, देखना भाई क्या कह रहा है क्वेश्चन। जीरो छह चौबीस, कई बार रिपीट, एग्जामों में कई बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है ये, और बिल्कुल ही आसान है, बिल्कुल ही आसान, बहुत ज्यादा बार पूछा गया है कई एग्जामों में। ये रहेगी एक और आखिरी क्वेश्चन लास्ट, ये क्वेश्चन, ये तीन क्वेश्चन है आपके सामने, और फटाफट से आंसर बता दो क्या आंसर आने वाले हैं। तेरह सौ छब्बीस आगे क्या, तीन सौ बयालीस, पांच सौ दस, सात सौ छब्बीस, नौ सौ छियानवे, तेरह सौ छब्बीस, दो दस तीस अड़सठ एक सौ तीस आगे क्या। तीनों ही क्वेश्चन बिल्कुल बेस्ट हैं, तीनों ही क्वेश्चन बिल्कुल एकदम बेस्ट, एग्जाम के ही बार बार रिपीट होने वाले क्वेश्चन, बार बार रिपीट होने वाले। ये तो बहुत ज्यादा बार आया हुआ है एग्जामों में, बहुत ज्यादा बार है, बिल्कुल आसान। जीरो छह चौबीस चौसठ एक सौ बीस आगे क्या आपको बताना है। बहुत सही आंसर दे रहे हो, गजब। पहले क्वेश्चन का आंसर लगभग लगभग सभी लोग बिल्कुल सही दे रहे हैं, बहुत गजब आंसर आ रहा है पहले क्वेश्चन का, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही मेरे भाई। 510 कौन दे रहा है? 510 ये पिछले वाले पे ही पड़ा है क्या अभी?
चलो जीरो जीरो छह, तो यहां मैंने बताया था पावर तीन वाली कंडीशन चल रही है, एक की पावर तीन में से एक घटा दिया, बहुत अच्छी बात है। दो की पावर तीन में से दो माइनस कर दिया, आठ में से दो गए छह। यहां चौबीस को देखोगे तीन की पावर तीन सत्ताईस माइनस तीन कर दिए चौबीस आ गया। आगे देखोगे चार की पावर तीन माइनस के चार माइनस कर दिए, यहां पर चौसठ में से चार गए साठ। एक सौ बीस पर जाओगे पांच की पावर तीन माइनस पांच, यानी जितने की पावर वो कर रहा है उतना ही उसी में से माइनस कर रहा है। जितने की भी पावर तीन है उसी संख्या को माइनस किया हुआ है। अब यहां नंबर आएगा छह की पावर तीन माइनस का छह, छह की पावर तीन कितना होता है दो सौ सोलह, और दो सौ सोलह में से छह जब घटाए जाएंगे तो दो सौ दस क्या होगा, इसका राइट आंसर होगा दो सौ दस। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी पहले क्वेश्चन में? दो सौ दस सभी लोगों का आ रहा है, बहुत गजब। दो सौ बाईस आ रहा है क्या? अच्छा अगले वाले पे जा रहे हो, अगले वाले पे जा रहे हो, चलो ठीक है, बहुत सही। दो दस तीस, वहां माइनस हो रहे हैं, यहां क्या कर दिया प्लस, दोनों क्वेश्चन एक साथ हैं देख लो। यहां तो एक की पावर तीन में एक घटा दिया, यहां एक की पावर तीन में एक जोड़ दिया। एक बार माइनस वाला लॉजिक मिल सकता है एग्जाम में और ये प्लस वाला भी मिल सकता है एग्जाम में। एक बार तो माइनस किया हुआ है उसने देख लो, और यहां घटा प्लस किया हुआ है, यहां माइनस किया हुआ है। दो की पावर तीन प्लस दो कर दिए, आठ और दो दस। यहां तीन की पावर तीन प्लस तीन कर दिए, सत्ताईस और तीन तीस, चार की पावर तीन प्लस चार, चौसठ और चार अड़सठ। यहां पांच की पावर तीन प्लस का पांच, कितने आ गए एक सौ पच्चीस और पांच एक सौ तीस। अब जो नंबर आएगा छह की पावर तीन प्लस का छह, छह छिंग छत्तीस छिक्का दो सौ सोलह, और दो सौ सोलह में जब आप छह जोड़ोगे तो आंसर कितना होगा दो सौ बाईस। दो सौ सोलह प्लस छह, दो सौ बाईस, बिल्कुल सही आंसर। लास्ट वाले का और बता दो, लास्ट वाले का और बता दो आप ही लोग, क्योंकि यहां संख्याएं बढ़ते क्रम में चली गई थोड़ी और ज्यादा। मैंने आपको बताया था आपको याद कम से कम सोलह तक के घन याद करने होंगे, एक से लेकर सोलह तक के घन याद कर लोगे बहुत फायदा मिलेगा, बहुत फायदा मिलेगा क्वेश्चनों को सॉल्व करते टाइम पर। उसी प्रकार से जो लास्ट क्वेश्चन है बिल्कुल जबरदस्त है, इसी प्रकार का बताएंगे सभी लोग। तीन सौ बयालीस, पांच सौ दस, सात सौ छब्बीस, नौ सौ छियानवे, तेरह सौ छब्बीस, आगे कौन सी संख्या आने वाली है, आगे कौन सी संख्या आएगी। तीन सौ बयालीस से सॉल्व करोगे, किसके घन के पास है, ऐसी तो चेक करोगे। तीन सौ बयालीस किसके पास पड़ रहा है भाई, तीन सौ तैतालीस होता है किसका, सात की पावर तीन। तो आप सोचोगे ये इसने सात की पावर तीन में से भैया एक घटा दिया, एक घटा दिया, बहुत अच्छी बात है। आगे चलूंगा, 510 किसके पास पड़ता है, आठ के पास पड़ता है, आठ की पावर तीन माइनस दो, अब की बार दो घटा दिए, यहां माइनस वन कर रहा है, यहां माइनस दो, बढ़ते क्रम में जा रहा है, बढ़ते क्रम में। यहां जाओगे नौ की पावर तीन, सात सौ उनतीस, सात सौ उनतीस में से कितने माइनस कर दिए, तीन माइनस कर दिए। आगे चलूंगा, दस की पावर तीन माइनस चार कर दिए। यहां देखोगे ग्यारह, ग्यारह की पावर तीन तेरह सौ इकतीस, तेरह सौ इकतीस में से कितने, पांच का नंबर आया, पांच का नंबर घटाने का नंबर आया पांच का, एक एक बढ़ाता हुआ जा रहा है, एक दो तीन चार पांच। अब यहां जो नंबर आएगा वो बारह की पावर तीन माइनस छह, बारह की पावर तीन याद होगा तभी क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे, वरना कैलकुलेशन में टाइम लगेगा। बारह की पावर तीन होता है सत्रह सौ अट्ठाईस, बारह का क्यूब सत्रह सौ अट्ठाईस, कितने घटाने हैं, छह घटाने हैं, आंसर होगा सत्रह सौ बाईस। सत्रह सौ बाईस बिल्कुल सही, एकदम गजब, बहुत सही। तो भैया चलो, बिल्कुल दो टाइप मैंने आपको आज बता दी हैं, बाकी संदीप सर आपको आगे कराएंगे। तो वर्ग और घन वाली, अब एग्जाम में क्या है, ये वर्ग और घन वाली वहां लिखा तो आएगा नहीं कि आपको ये वर्ग वाला लॉजिक लग रहा है या घन वाला लॉजिक लग रहा है, वहां तो बस सीरीज लिखी आएगी और आपको बताना है कि अगला पद क्या होगा इस सीरीज का। तो वहां आपको माइंड सेट ऐसा करना होगा कि सारे लॉजिक एक साथ क्वेश्चन को देखते टाइम में लॉजिक माइंड में सारे आने चाहिए, तो उसके लिए प्रैक्टिस बहुत जरूरी होती है। तो वही चीज मैं आपको बता दूं, वर्ग और घन वाले क्वेश्चनों पर प्रैक्टिस करना। सबसे पहले सबसे पहले आप लोग क्या करोगे, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो यही है कि आप लोग कम से कम कम से कम एक से लेकर तीस तक के वर्ग याद कर लेना भाई मेरे, तीस तक के वर्ग, ये आपको बहुत ज्यादा फायदा देंगे एग्जाम में। और एक से लेकर सोलह तक के घन याद करना बिल्कुल इंपॉर्टेंट, और पावर चार भी याद कर लेना, कम से कम सात आठ दस तक तो याद कर ही लियो। चलो ठीक है, ठीक है। तो दोस्तों फिर आ, आगे की क्लास संदीप सर आपको कराएंगे जब भी वो आते हैं, कल परसों, ठीक है ना। तो ठीक है दोस्तों, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार है। क्लास कैसी लगी सभी को पहले तो ये बता दो सभी लोग थम्स अप करके कि क्लास में मजा आया या नहीं आया, फटाफट से बताओ सभी लोग। चलो, पावर फोर क्या है? पावर फोर भैया ये कह रहा है पावर फोर क्या है, तीन की पावर चार करियो, चार की पावर चार करियो, ये है पावर फोर, पांच की पावर चार, छह की पावर चार, ये याद करनी है भाई मेरे, याद रहेंगी ना माइंड में सेट। वरना अगर छह की पावर चार वाला क्वेश्चन मिल रहा है भैया फिर तो गड़बड़ में आएगी ना बात, बारह सौ छियानवे कहीं लिखा मिल गया फिर दिमाग खराब होगा, पता नहीं किसका वर्ग है किसका घन है, कैसे सोच रहे हो, ठीक है। तो ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान में रखनी होगी, याद कर लोगे बहुत फायदा होगा, ठीक है दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बिल्कुल सही Ankit राजपूत, बिल्कुल धन्यवाद, ठीक है। तो दोस्तों आगे फिर संदीप सर बिल्कुल आपके लिए रेडी रहेंगे। तो सभी को मेरा नमस्कार, धन्यवाद, टाटा, बाय बाय।